Friends, I am Rahul and welcome to the channel ECLE. Everybody can learn English. Okay, so आज हम क्लास में स्टार्ट करने वाले हैं to have present sentence, जो सेंटेंस हम आज बनाना सीखेंगे। और मैंने इसके कुछ एग्जाम्पल लिए हैं, लगभग दस सेंटेंस हैं, मैंने गिना नहीं है। ओके, और आज की क्लास वेरी शानदार, ज़बरदस्त और जिंदाबाद होने वाली है, क्योंकि आज हम पढ़ेंगे to have present and यह बोलचाल की भाषा में, कॉमन लैंग्वेज में बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है टू हैव वाले सेंटेंस, बहुत आसानी वाले सेंटेंस। ओके, सो कुछ हम एग्जाम्पल लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको एग्जाम्पल दिखाता हूँ। क्या है, मेरे पास दिमाग है, तुम्हारे पास मोबाइल है, उसके पास किताब है, पुष्पेंद्र का भाई है, गाय के चार पैर हैं, माँ मेरे पास माँ है, उसे बुखार है और तुम्हें कोरोना है। ओके, तुम्हें कोरोना है। सो, मैंने एग्जाम्पल सेंटेंस ले लिए। तो यहाँ पर मैं इसकी पहचान लिख देता हूँ। यहाँ की हम मैं आपको पहचान बताता हूँ। पहचान इसका पास है। ओके, यह आप याद रखना, इसकी कॉमन पहचान है, लेकिन इसकी हिडन पहचान भी है। जैसे मैं लिखूं पुष्पेंद्र का भाई है, उसे बुखार है, तो मैं कोरोना है, गाय के चार पैर हैं। ओके, तो ये वाले सेंटेंस भी पास होने के सेंस में यूज़ किए जाते हैं और इनको भी to have present में हम बनाते हैं, टू हैव वाले सेंटेंस में बनाते हैं। ओके, सो सेंटेंस बनाने से पहले मैं कुछ स्ट्रक्चर और कुछ इसके नियम रहते हैं सेंटेंस बनाने के, मैं आपको बता देता हूं ताकि आप यह आसानी से बना सकें। तो पहचान ये है, पास है और स्ट्रक्चर्स मैं बताता हूँ। सबसे पहले लिखता हूँ मैं नियम, नियम थोड़ी पास में लिखते हैं, आई वी दे यू और प्लूरल, और भी हैं दीस और दोस, आप समझदार है आई थिंक। इनके साथ हम किसका यूज़ करेंगे, हैव का प्रयोग करेंगे। किसका प्रयोग करेंगे, हैव का, अगर सब्जेक्ट रहे। ओके, और ही, शी, इट और सिंगुलर, या किसी का नाम उसके साथ हम क्या यूज़ करेंगे, हैज़ का प्रयोग हम करेंगे। Okay, so it is very easy, I consider that आप सेंटेंस को बना लोगे। ओके, सो इसके स्ट्रक्चर हैं, इसके स्ट्रक्चर दो प्रकार के हैं, दो प्रकार के स्ट्रक्चर हैं। मैं सबसे पहला स्ट्रक्चर मैं बता दूं कि जैसे सब्जेक्ट प्लस थोड़ा पास में लिखते हैं ताकि सेंटेंस बनाने के लिए, अ, अपने पास काफ़ी जगह रहे, क्योंकि सेंटेंस बनाने के लिए जगह चाहिए। ओके, तो मैं पास लिख थोड़ा सा, तो स्ट्रक्चर है subject plus has oblique have plus noun. Okay, और सब्जेक्ट प्लस हैज़, जो सेकंड वाला स्ट्रक्चर रहता है, चलो मैं ये बताता हूँ, subject plus has oblique have plus not plus noun. Okay, तो एक ये वाला स्ट्रक्चर हो गया। ओके, बोर्ड थोड़ा सा हिल रहा है, मैं एडजस्ट कर लूँगा। हो गया कि नहीं? हो गया, ओके ओके हो गया। और दो दूसरे वाला स्ट्रक्चर ऐसा भी रहता है, subject plus do oblique does plus not plus have plus noun. तो यस फर्स्ट एंड सेकंड, तो ये भी हम बना सकते हैं, लेकिन ये वाला थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, तो मैं चाहता हूँ कि आप लोग थोड़ा कॉम्प्लिकेशन, कॉम्प्लिकेशन में ना जाकर आप अच्छे से साधारण भाषा में सेंटेंस बनाएं, क्योंकि ये भी हम बना सकते हैं। ओके, सो ये भी सही है। तो ये स्ट्रक्चर लेते हैं, has oblique have plus subject, okay noun. ऐसे ही फोर्थ वाला बना लेते हैं। फोर्थ वाला क्या बोलते हैं, इंटरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंसेस। फोर्थ वाला has oblique have plus not plus noun. Question word वाला भी हम ऐसे ले लेते हैं। थोड़ी सी मैं स्मॉल, अ, उसमें लिख रहा हूँ, आप समझ लेना थोड़ा थोड़ा सा जूम करके। Okay, has oblique have plus subject plus noun. Last वाला सेंटेंस जो स्ट्रक्चर वो हम कैसे बनाते हैं, हैज़ ऑब्लिक हैव, जिसको हम क्वेश्चन वर्ड इंटरोगेटिव नेगेटिव बोलते हैं। क्यों सही बोल रहे हैं ना? हाँ यही है। एन मतलब नाउन होता है भैया। Okay, has oblique have plus subject plus not plus noun. Okay, तो हम ऐसे बहुत आसानी से हम बना सकते हैं। ओके, सही स्ट्रक्चर हो गए। अब हम सेंटेंस लेना स्टार्ट करते हैं। जैसे मेरे पास दिमाग है, तुम्हारे पास मोबाइल है, उसके पास किताब है, पुष्पेंद्र का भाई है, गाय के चार पैर हैं, उसे बुखार हो, तुम्हें कोरोना है। तो मेरे हिसाब से जो पास है वाली जो पहचान है, ये तो सेंटेंस के लास्ट में आप देख लोगे तो बहुत आसानी से बना लोगे। मेरा मेन टारगेट है जो सेंटेंस मेरे पास माँ है, मेरे पास माँ है, अपन ऐसे वाले सेंटेंस हम बनाएंगे, मेरे पास माँ है। <laughs> ये इस सेंटेंस से मुझे याद आ गया, आप लोगों ने पिक्चर देखी होगी, मैंने भी बचपन से देखी, पिक्चर का नाम याद नहीं है, लेकिन मैंने डायलॉग खूब सुना है शशि कपूर और अमिताभ बच्चन का। आ, क्या बोलते हैं, शशि कपूर बोलता है अमिताभ बच्चन से, आज मेरे पास गाड़ी है, बंगला है, बैंक बैलेंस है, तुम्हारे पास क्या है? <laughs> अमिताभ बच्चन क्या बोलता है, मेरे पास माँ है। <laughs> शायद मैंने उल्टा बोल दिया। ओके, सो ये <laughs> मुझे याद आ गया तो मैंने सोचा ये सेंटेंस अच्छा है, ये थोड़ा मज़ेदार सेंटेंस है, इसलिए मैंने <laughs> इसको लिया। और <laughs> माँ बहुत ज़रूरी होती है। <laughs> तो ये बनाते हैं, मेरे पास माँ है, ओके, या उसे बुखार है, तो चलो यही वाले बनाते हैं। आप मेरी माँ है, ये भी बना सकते हैं, तो अपन मेरी माँ है कर ले, मेरे पास माँ है के बदला। ओके, क्या करें, मेरी माँ है, ओके, क्या आएगा, आई हैव मदर, ठीक है। मेरी माँ नहीं है, मेरी माँ नहीं है, क्या बनाएंगे भाई, आई हैव नॉट मदर। क्या मेरी माँ है, have I, have I mother. क्या मेरी माँ नहीं है, क्या मेरी माँ नहीं है। <laughs> अच्छा लगता है थोड़ा सा। Have I not mother. Okay, अब सिक्स वाला वाला, मेरे पास माँ, मेरी माँ कहाँ है, बना सकते हैं ना, मेरी माँ कहाँ है, ये नहीं है, वेयर इज माय मदर हो सकता है। मेरी माँ कैसे है, ये अच्छा लगेगा। मेरी माँ कैसे है, how have I mother. Okay, मेरी माँ कैसे नहीं है, मेरी माँ कैसे नहीं है, how have I not mother. Okay, so I hope आप लोग समझ गए होंगे कि हमें सेंटेंस को बनाना कैसे है। <laughs> हमें सेंटेंस को बनाना कैसे है। और मैं बता दूं कि बहुत आसान है। आप लोगों ने अगर ध्यान से देखा होगा तो आप लोग सेंटेंस आसानी से बना सकते हैं। और हमें सेंटेंस की प्रैक्टिस भी करनी है। ओके, आई मैंने इसलिए लगाया कि आई मतलब मैं भी होता है, मेरे भी होता है और मेरी भी होती है। ओके, तो अच्छा है ना। मेरी माँ है, आई हैव मदर। मेरी माँ नहीं है, आई हैव नॉट मदर। क्या मेरी माँ है, हैव आई मदर। क्या मेरी माँ नहीं है, हैव आई नॉट मदर। मेरी माँ कैसी है, हाउ हैव आई मदर. मेरी माँ कैसी नहीं है, how have I not mother. कैसा है, कैसी है, चलता है। उसे बुखार है, ही हैज़ फीवर। उसे बुखार नहीं है, ही हैज़ नॉट फीवर। क्या उसे बुखार है, हैज़ ही फीवर। क्या उसे बुखार नहीं है, हैज़ ही नॉट फीवर। उसे बुखार कब है, व्हेन हैज़ ही फीवर। उसे बुखार कब नहीं है, व्हेन हैज़ ही नॉट फीवर। बहुत आसानी से हम प्रैक्टिस कर सकते हैं एक पीछे वाले। ओके, और मिक्स तो हमें करनी है। कल की मैंने वीडियो टिप्स वीडियो थी, वो भी आप देख लेना। गाय की चार पैर हैं, काउ हैज़ फोर लेग। गाय की चार पैर नहीं है, काउ हैज़ नॉट फोर लेग। क्या गाय के चार पैर हैं, हैज़ काउ फोर लेग। क्या गाय के चार पैर नहीं है, हैज़ काउ नॉट फोर लेग। गाय के चार पैर क्यों हैं, why has cow four leg. गाय के चार पैर क्यों नहीं है, why has cow not four leg. Okay, बहुत आसान है। एक और लेते हैं। तुम्हारे पास मोबाइल है, सबके पास रहता है, लेकिन मैंने बोल दिया तुम्हारे पास है, आपके पास। सो यू हैव मोबाइल, तुम्हारे पास मोबाइल नहीं है, यू हैव नॉट मोबाइल. क्या तुम्हारे पास मोबाइल है, हैव यू मोबाइल. क्या तुम्हारे पास मोबाइल नहीं है, हैव यू नॉट मोबाइल. तुम्हारे पास मोबाइल क्यों नहीं, क्यों है, वाई हैव यू मोबाइल. तुम्हारे पास मोबाइल क्यों नहीं है, why have you not mobile. Okay, so बहुत आसान है टू बी प्रेजेंट के सेंटेंस बनाना। और आज की क्लास हम इतना ही रखते हैं। और यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें। चैनल पर आप नए हैं तो आप इंट्रोडक्शन से वीडियो देखें ताकि आप अच्छे से सेंटेंस को बना सकें। और जब आप अच्छे से सेंटेंस बनाओगे तो मुझे बहुत खुशी होगी, और जब आप अंग्रेजी बोलोगे, क्योंकि मैं भी बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहा हूँ। और वैसे तो बताना सही नहीं है, लेकिन फिर भी बता देता हूँ कि आ, मैं अपने बहुत ज़्यादा मैं दिमाग लगाता हूँ तब मैं भी एक वीडियो को तैयार करता हूँ। बहुत ज़्यादा दिक्कत परेशानी वीडियो बनाने में आती हैं। <laughs> और चलो बाकी बात बाद में करते हैं। सो यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें। और मेरा टेलीग्राम चैनल है मेरा, मतलब आपका ECLE, हर बार बताता हूँ भैया, ECLE का टेलीग्राम चैनल है, इसको आप ज्वाइन कर लीजिए। एवरीबडी कैन लर्न इंग्लिश का टेलीग्राम चैनल है, आपको ज्वाइन करना है अगर आप चैनल पर नए हैं। और इसी तरीके से आपको प्रैक्टिस करनी है, सेंटेंस बनाने हैं बहुत सारे। मैंने ये 10 सेंटेंस लिखे थे, लेकिन आपको 20-25 सेंटेंस बना लेने हैं ताकि आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाए, उसकी रिकॉर्डिंग करनी है। तो ये सब मटेरियल किस पर भेजना है आपको, ECLE Telegram ग्रुप पर आपको सेंड करना है। जो ग्रुप की लिंक है आपको चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको उपलब्ध करा दी जाएगी और आप यहाँ से चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, टेलीग्राम चैनल को। सो, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल। Till then take care, thanks for watching.